दोस्तों, आज के समय में व्यक्ति की सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि वो एक बार से ज़्यादा सेक्स नहीं कर पाता है दिन में, और या कभी भी करता है तो भी एक बार से ज़्यादा नहीं कर पाता है और उसको संतुष्टि नहीं मिल पाती है। इस टॉपिक पे आज मैं बात करूंगा कि कैसे आप दिन में एक दिन में दस बार सेक्स करने जितनी ताकत पा सकते हो। अगर आपको एक प्रॉब्लम है तो ये वीडियो ध्यान से सुनिएगा और इसमें जो भी जो बताई चीज़ें हैं आप उसको फॉलो कीजिएगा। आप एक दिन में दस बार सेक्स करने की ताकत पा जाएंगे। मैं हूं आयुर्वेदिक Dr mukul sharma और मैं इस चैनल पर आपको हर प्रकार के सेक्सुअल संबंधित जानकारी देता रहता हूं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम की है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं आज बताऊंगा आपको कैसे आपको परहेज करने हैं जिससे आप अपने एक दिन में दस बार सेक्स करने की ताकत पा सकें, और क्या-क्या आपको खाना है, क्या फूड लेने हैं और क्या आपको दवाएं ले सकते हो आयुर्वेदिक। अगर आपको कोई भी सेक्स समस्या है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं कभी भी इसी नंबर पे जो आपके डिस्प्ले पे हैं, आपको हर प्रकार की परमानेंट इलाज के लिए बताया जाएगा। तो दोस्तों, हम बात करेंगे सबसे पहले कि परहेज क्या करने चाहिए। अगर कोई व्यक्ति को सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होती हैं या एक बार करके दोबारा इच्छा ही नहीं होती है, एक बार भी करने की हिम्मत नहीं होती दिन में, इस वीर्य पतला हो चुका है, ऐसी भी समस्याएं हैं तो उनके लिए परहेज बहुत ज़रूरी है। परहेज में सबसे पहले होगा, अगर आप कोई भी प्रकार का नशा करते हो, गुटखा, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू कोई भी लेते हो तो आपको बिल्कुल उसको बंद कर देना है। अगर आप कोई भी प्रकार का फास्ट फूड खाते हैं, ज़्यादा मिर्च मसालेदार चीज़ें खाते हैं या सोयाबीन से बनी हुई चीज़ें खाते हैं, जैसे सोयाबीन की दाल हो गई, सोयाबीन की बड़ी हो गई, ऐसा कुछ भी आप यूज़ में ले रहे हैं तो आप बिल्कुल उसको बंद कर देना है ज़िंदगी भर के लिए, कोशिश करिएगा। बाकी हम्म, तली फली चीज़ें, मिर्च मसाले तो कुछ दिनों के लिए बंद करना ही पड़ेगा आपको, जब तक आप ठीक ना हो जाओ। दूसरी बात, अगर आप हैंड प्रैक्टिस करते हैं तो वो बिल्कुल बंद कर देनी है। नाइट फॉल होना होता है तो उसका इलाज लेना है, उसके लिए मैंने वीडियो भी बनाई हुई नाइट फॉल के लिए, जाकर देखिए। बस वीर्य का आपको क्षरण नहीं करना है। और तीसरी बात, डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत सही रहना चाहिए। अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम सही नहीं है तो आप कोई भी प्रकार का, किसी भी प्रकार की चीज़ें आपके सूट नहीं होने वाली हैं। तो डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे सही रख सकते हैं वो भी मैं बता दूंगा इसी वीडियो में, जिससे आपको परेशानी ना हो। और साथ में आपको क्या-क्या खाना है जिससे आपके अंदर सेक्स पावर बढ़े, एक दिन में दस दस बार सेक्स करने की हिम्मत आपके अंदर आ जाए। ये मेरा आपसे वादा है। जैसा मैं कह रहा हूँ ऐसा अगर आप करोगे तो गारंटी है कि आप रियल में बिना किसी साइड इफेक्ट के दिन में दस बार सेक्स करने की हिम्मत रख सकते हो चौबीस घंटे के अंदर। वो हर कोई करता है, जो इसमें दम है वो करता है। तो बात करेंगे सबसे पहले कि डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे सही रख सकते हो। देखो दोस्तों, पेट साफ रखने के लिए बहुत सारी आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं। त्रिफला भी अच्छा है, पंचसकार चूर्ण भी अच्छा है, लेकिन त्रिफला ऐसा है कि अपने शरीर को लत नहीं लगाता है।
तो रोज़ रात को सोते वक्त एक चम्मच त्रिफला का आपको सेवन करना है और गर्म पानी के साथ ये करिए, आपका पेट साफ रहेगा। साथ में अगर आपको सेक्स पावर बढ़ाने के लिए क्या क्या करना है, जैसे कि रात को सोते वक्त आपको कुछ चीज़ें भिगोनी है और सुबह उठते ही खाली पेट खाना है, जैसे कि पाँच अखरोट, पाँच बादाम और तीन छुआरे, छुआरे यानी खजूर जिसको बोलते हैं, ये तो आपको रेगुलर बेस पे आपके शरीर में यूज करना है, खाना है, रात को भिगोना है, सुबह खाना है, रेगुलर खाना है। साथ में आप आयुर्वेदिक दवाएं भी इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत सारी है, लेकिन ये कब तक खाना है, ये शायद आप पूरी ज़िंदगी भर खा सकते हो अगर आपके पास बजट है, नहीं तो दो तीन महीने खाओगे तो भी बहुत अच्छे आपको लाभ मिल जाएंगे। और साथ में अगर आप, कई लोग सवाल पूछेंगे सर किशमिश भी डाल सकते हैं, बिल्कुल डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, किशमिश भी बहुत अच्छा काम करती है और आपके ग्लो वगैरह में भी बहुत अच्छा काम करेगी, फिर से जवान बन जाओगे, ये मेरा वादा है। फिर आगे बात करते हैं आप सही उम्र की। उम्र भी इसमें कोई मायने नहीं रखती, आप कोई भी उम्र का खा सकता हो, बीस दस साल से लेके सौ साल तक कोई भी व्यक्ति इसको खा सकता है। अब आयुर्वेदिक दवाइयों में बात करते हैं हम क्या क्या ले सकते हैं। आयुर्वेदिक में भी बहुत सारी ऐसी जड़ी बूटियां हैं जो सिंगल ड्रग्स में मिल जाती हैं आपको, आपको ज़्यादा पचड़े में पड़ने की जरूरत नहीं है। तो अश्वगंधा पाउडर भी आता है, अश्वगंधा अवलेह भी आता है, धातु पौष्टिक चूर्ण भी आता है, शतावरी भी आता है, मुलेट, बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ आती हैं। लेकिन अगर आप इसमें कोई भी एक औषधि का सेवन कर सकते हैं, सारी चीज़ें एक ही हैं। अगर सारी लाना चाहते हैं तो सारी ले आइए, बस अगर सारी आप यूज कर रहे हैं तो आधा आधा चम्मच से ज़्यादा मत लीजिएगा सुबह शाम खाना खाने से एक घंटे पहले या एक घंटे बाद। अगर दो एक चीज़ लेते हो तो एक एक चम्मच आपको यूज करना है। ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं। और साथ में आप इलायची रात को सोते वक्त तीन इलायची तो कम से कम आपको खा के सोनी सोनी है, इससे बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है सेक्सुअल डिसऑर्डर, सेक्सुअल प्रॉब्लम, कोई भी ऐसी दिक्कत आती है तो। अरे ये जो जो भी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में बताई है ना, ऐसे ही अगर आप करते रहोगे तो आपको ज़िंदगी में कभी कोई सेक्स प्रॉब्लम्स में मुझे नहीं लगता कि आपको दिक्कत आएगी। फिर भी अगर आप हमेशा परेशानी में रहते हैं, हर नुस्खे हर चीज़ें अपना अपना के थक गए हैं, तो आप मुझे कॉल कर लीजिए, आपको मैं आयुर्वेदिक दवाएं लिख दूंगा और आपको या मेरी मंगवा लीजिएगा, आपको बिल्कुल ठीक कर देंगे। लाइफ टाइम कभी कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये मेरा आपसे वादा है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लोगों तक शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए अपनी समस्याओं के बारे में, मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो लेके आता रहता हूँ। मिलते हैं एक अच्छी वीडियो के साथ। नमस्कार।